Hello guys, welcome back to Mister Smart Technical. आज मैं मेरे यूट्यूब वीडियोस पे जो कमेंट आते हैं उनको पढ़ रहा था, तो मैंने चार पांच कमेंट यहाँ पे पिक किए हैं जो कि अलग अलग टॉपिक पे यहाँ पे पूछ रखा है। तो मैंने सोचा वीडियो बना के ही आपको बताया जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यूजर हैं जिनको इन छोटी छोटी डिटेल का नहीं पता रहता है। मेरे को भी स्टार्टिंग में नहीं पता था, तो मैंने सोचा डिटेल के साथ एक वीडियो बना के बताया जाए। इस कमेंट में पूछ रखा है कि भाई minimum due amount और टोटल ड्यू पेमेंट दोनों को ही पेमेंट कर दिया जाए तो क्या होगा। तो मैं आपको बताने वाला हूँ minimum due amount क्या होता है। साथ ही में अगर आपने minimum due amount और टोटल ड्यू अमाउंट को अगर पे कर दिया तो क्या होने वाला है, कोई नुकसान होगा क्या। वैसे तो मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि minimum due amount क्या होता है और इसको पे करने के क्या फ़ायदे क्या नुकसान है। और भी credit card के रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियो बना के बता रखे हैं, वीडियोस देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं minimum due amount क्या होता है और minimum due amount और टोटल ड्यू अमाउंट को अगर पे कर देते हैं तो क्या होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही में चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना, ताकि जब भी कोई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। सो गाइज, आज का हमारा ये वीडियो credit card के रिलेटेड है। तो मैं आपसे छोटी सी चीज़ जानना चाहता हूँ, आप अपने credit card का बिल पेमेंट करने के लिए कौन से मेथड का यूज़ करते हो? क्या आप जिस भी बैंक का credit card उसी बैंक के ऐप से करते हो या फिर किसी थर्ड पार्टी ऐप से करते हो? तो आप कमेंट करके ये ज़रूर से बताना। और साथ ही में मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी तक आप Cred app को यूज़ नहीं करते तो आपको Cred app को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इस ऐप में आप अपने सारे credit card एक ही ऐप में यहाँ पे ऐड कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। साथ ही में यहीं से आप अपने credit card का credit score देख सकते हो। साथ ही में यहीं से आप अपने credit card की मनी को बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो। और यहाँ पे जब भी आप अपने credit card का बिल पेमेंट करते हो तो आपको जितना का बिल पेमेंट करते हो उतना आपको क्रेडिट कॉइन मिलने वाला है। साथ ही में यहाँ पे जब भी बिल पेमेंट करते हो तो आपको एक स्क्रैच कार्ड मिलेगा जिसमें आपको यहाँ पे कैशबैक मिलने वाला है, तो आप कैशबैक भी देख सकते हो। और यहाँ पे एक शॉपिंग का ऑफर भी चल रखा है जिसमें मात्र दस रुपये में आपको तीन सौ रुपये का यहाँ पे चिप्स मिल जाएगा। तो आप साइड में बैनर देख सकते हो। अगर आपको भी ऑर्डर करना है तो मैंने पूरा प्रॉपर वीडियो बना के बता रखा है, वीडियो देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। और अभी तक आप Cred app को यूज़ नहीं करते तो एकदम ट्रस्टेबल और जेन्युइन एप्लीकेशन है जिसमें आप अपने सारे credit card को एक ही ऐप में यहाँ पे ऐड कर सकते हो और यहीं से उनको मैनेज कर सकते हो। तो अगर आपने अभी तक Cred app को इंस्टॉल नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से अगर आप इंस्टॉल करके अपने credit card को ऐड करके फर्स्ट सौ रुपये का पेमेंट करते हो तो आपको पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का यहाँ पे कैशबैक मिलने वाला है। और ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे और वीडियो देख सकते हो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक का credit card है और आईसीआईसीआई बैंक के आई मोबाइल ऐप में हम स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते, तो मैंने दूसरे फ़ोन से यहाँ पे एक पिक लिया है जिसके थ्रू मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हो last_bill_due दिखा रखा है जो कि छियासठ सौ चालीस पॉइंट अट्ठासी पैसे हैं, current outstanding दिखा रखा है और अवेलेबल क्रेडिट लिमिट दिखा रखा है। नीचे आप देख सकते हो payment due date, minimum due और लास्ट ड्यू। अगर आपको इनके बारे में जानना है तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बता दिया है कि last_bill_due क्या होता है, current outstanding क्या होता है, minimum_due क्या होता है, last_bill_due क्या होता है। वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा।
अब बात कर लेते हैं, जैसा कि हमसे कमेंट में पूछा गया था कि मिनिमम अमाउंट और total amount को हम पे कर देते हैं तो क्या होने वाला है। तो मिनिमम अमाउंट तो वो है जिस जितना भी आपका बिल जनरेट हुआ उस बिल जनरेट का समथिंग पाँच परसेंट जो अमाउंट है वो minimum due amount है। और यहाँ पे आप total amount की बात कर रहे हो तो total amount यहाँ पे दो तरह के हो गए। एक तो आपका जो बिल जनरेट हुआ है उस बिल जनरेट होने के बाद अगर आपने एक भी अमाउंट यहाँ पे यूज़ नहीं किया तो वो तो टोटल यहाँ पे अमाउंट हो गया। तो अगर आप total amount और minimum due को पेमेंट कर देते हो तो बिल आपका जैसे कि छियासठ सौ चालीस रुपये का यहाँ पे जनरेट हुआ, तो मैंने यहाँ पे छियासठ सौ चालीस पे कर दिए और minimum due amount यहाँ पे तीन सौ चालीस है। तो बिल तो मैंने जो total amount था वो तो मैंने यहाँ पे छियासठ सौ चालीस यहाँ पे जमा कर दिए और तीन सौ चालीस मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा जमा कर दिए। तो आपका जो current outstanding है वो यहाँ पे माइनस तीन सौ चालीस में शो कर जाएगा। और दूसरा यहाँ पे ये हो गया कि आप total amount की बात कर रहे हो, जैसे यहाँ पे current outstanding है वो यहाँ पे total amount होता है जितना भी आपने यहाँ पे यूज़ किया। जैसे मैंने यहाँ पे बिल जनरेट होने के बाद यूज़ किया तो मैंने जितना भी यहाँ पे यूज़ कर लिया वो total amount current outstanding हो गया। तो मैं current outstanding और minimum due को अगर पे करता हूँ तो जितना भी मैंने यहाँ पे यूज़ किया वो टोटल current outstanding है। तो ये सारा मैंने यहाँ पे पे कर दिया टोटल, तो एक्स्ट्रा यहाँ पे minimum due हो गया। तो minimum due को भी अगर मैंने पे कर दिया तो वैसे ही जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि माइनस तीन सौ चालीस में ये शो करेगा, तो minimum due आपका यहाँ पे माइनस में शो करने लग जाएगा, जिसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। आपने ज़्यादा अमाउंट पे कर दिया है तो जब भी आप इसे credit card को यूज़ करोगे तो जितना भी अमाउंट आप यहाँ से यूज़ करोगे तो वो वापस यहाँ पे प्लस में शो कर जाएगा। तो इसका इफेक्ट कोई नहीं पड़ने वाला है। बट अगर आप पेमेंट करना ही चाहो तो आप जितना भी अमाउंट यहाँ पे यूज़ किए है उसका जो बिल जनरेट हुआ है उसको पे कर सकते हो, या फिर जो current outstanding है उसको पे कर सकते हो। तो आपको साथ में minimum due amount को पे करने की कोई ज़रूरी नहीं है, और अगर आप कर देते हो तो इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ आपके क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर मिल गया होगा। सो गाइज, अभी तक आपने Cred app को इंस्टॉल नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगी, वहां से इंस्टॉल कर लेना है। साथ में अपना credit card ऐड करके मिनिमम सौ रुपये का आपको पेमेंट कर देना है, तो आपको पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का कैशबैक मिल जाएगा। साथ ही में Cred app में एक ऑफर चल रखा है जिसमें आप चिप्स ऑर्डर कर सकते हो जिसका total amount तीन सौ रुपये है, तो आपको वहाँ पर साठ रुपये शो करेगा और आपको दस रुपये यहाँ पे पे करने हैं। कैसे करना है मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के बता दिया है, और भी credit card के रिलेटेड जो वीडियो है मैंने बना रखे हैं, तो आप वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो की लिंक मिल जाएगी। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। साथ ही में अगर आपको हमसे कुछ पूछना है फिर किसी टॉपिक पर वीडियो जाए तो आप कमेंट कर सकते हो, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर देना, ताकि जब भी वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और नए नए ऑफर से जुड़े रहने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, और साथ ही में अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक आपको चैनल के अबाउट मिल जाएगा, वहाँ से फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।